वित्त वर्ष 2020 और 21 के लिए छत्तीसगढ़ का बजट सत्र शुरू हुआ था 24 फरवरी 2020 को और यह बजट सत्र आपका चलना था 1 अप्रैल 2020 तक। इस दौरान 3 मार्च 2020 को मुख्यमंत्री माननीय भूपेश बघेल जी द्वारा बजट प्रस्तुत किया गया, जो कि आपका एक लाख दो हज़ार नौ सौ सात करोड़ रुपए का था। अब सामान्य प्रक्रिया में आपको पता है कि पहले बजट का सत्र जब चलते रहता है तो बजट प्रस्तुत होता है। बजट प्रस्तुत होने के बाद जो अलग-अलग विभागों को जो बजट आवंटित किया जाता है उस पर चर्चा होता है। चर्चा के बाद उनके अनुदान में अगर किसी प्रकार से संशोधन करना होता है तो संशोधन होता है। उसके बाद विनियोग विधेयक जो है सदन में प्रस्तुत किया जाता है और उस विनियोग विधेयक पर मतदान के बाद वो पास हो जाता है। उसके बाद ही जो राज्य सरकार है या अलग-अलग विभाग हैं राज्य की संचित निधि से पैसा निकाल सकते हैं। ये तो हो गई सामान्य प्रक्रिया जिसके अंतर्गत में बजट पास करवाया जाता है। लेकिन अभी किस प्रकार से हालात हैं ये सब हम बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं और ऐसे में सदन का सत्र तो चल नहीं सकता, तो प्रदेश में पहली बार जो कि आपका सदन जो है 25 मार्च तक के लिए स्थगित किया गया था, लेकिन अब प्रदेश में पहली बार गिलोटिन प्रस्ताव के जरिए बजट को पास करवाया गया है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि क्या होता है गिलोटिन प्रस्ताव, कब और कैसे लाया जाता है। इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि विनियोग विधेयक क्या होता है जिसके बाद ही संचित निधि से बजट का पैसा निकाला जा सकता है। तो इस पर आज हम लोग चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप घर बैठे तैयारी करना चाहते हो तो आप लोगों के लिए competition community ने एक विशेष पहल शुरू किया है, कोरोना से लड़ें चलो घर से पढ़ें। ऐसे समय में आपकी तैयारी की कंसिस्टेंसी ब्रेक ना हो, आपका जो पढ़ाई का फ्लो है वो ना टूटे, इसके लिए competition community का ये पहल है, कोरोना से लड़ें चलो घर से पढ़ें। इसमें जो हमारा मोबाइल कोर्स बयालीस सौ रुपये का था उसको कम करके तीन हज़ार रुपये कर दिया गया है। तो आप चाहो तो घर बैठे छत्तीसगढ़ के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आप इस मोबाइल कोर्स के जरिए कर सकते हो। अधिक जानकारी के लिए आप इन दिए गए नंबर्स पर कॉल कर लेना या हमारी वेबसाइट competition community dot com पर विजिट कर लेना। और यह मोबाइल कोर्स अलग-अलग सब्जेक्ट वाइज भी टूटा हुआ है, अगर आप किसी सब्जेक्ट में पर्टिकुलर आप सब्जेक्ट को लेकर पढ़ना चाहते हो तो भी आप पढ़ सकते हो। हम लोग बात कर रहे थे कि छत्तीसगढ़ में पहली बार जो है वो बजट गिलोटिन प्रस्ताव के जरिए पास करवाया गया है। तो हम लोग यहाँ पर सबसे पहले समझते हैं कि गिलोटिन प्रस्ताव क्या होता है। अगर मैं आपको सरल शब्दों में समझाऊं तो समान प्रक्रिया में क्या होता है, पहले जब बजट सत्र चलता है तो बजट प्रस्तुत किया जाता है, उस पर बजट पर चर्चा होता है, अलग-अलग विभागों का जो उस बजट में अनुदान होता है उस पर चर्चा के उपरांत उसको पास करवा के जो बजट है वो पास किया जाता है। लेकिन गिलोटिन प्रस्ताव में ऐसा नहीं होता है, चर्चा के बिना ही सिर्फ मतदान से जब बजट पास करवा लिया जाए तो वो गिलोटिन बजट के जरिए बजट प्रस्ताव होता है।
अब यहाँ पर आगे हम ये समझते हैं कि गिलोटिन प्रस्ताव कब और कैसे लाया जाता है। तो ये जरूरी नहीं कि जब बजट का सत्र ना चल रहा हो तभी गिलोटिन प्रस्ताव लाया जाए, बजट के सत्र के दौरान भी गिलोटिन प्रस्ताव लाया जा सकता है। कैसे? देखिए, बहुत सारे विभाग होते हैं और बहुत सारे विभागों को अलग-अलग बजट आवंटित किया जाना होता है। तो बहुत सारे विभागों को अलग-अलग बजट आवंटित किया जाता है। अब समय की कमी की वजह से सारे विभागों के बजट पर जो है वो चर्चा हो नहीं पाता, तो ऐसे में बहुत सारे विभागों का जो बजट है वो गिलोटिन प्रस्ताव के जरिए पास करवा दिया जाता है और जो मुख्य मुख्य विभागों का बजट होता है उस पर चर्चा होता है। तो गिलोटिन प्रस्ताव सामान्य प्रक्रिया में जब अगर बजट सत्र चल रहा हो तभी भी लाया जा सकता है। ये हो गया पहला कंडीशन। दूसरे कंडीशन में गिलोटिन प्रस्ताव तब लाया जा सकता है कि जब अगर मान लीजिए कि किसी कारणवश सदन का सत्र न चल रहा हो, जब भी जैसे कि अभी कोरोना वायरस की वजह से सदन का सत्र नहीं चल सकता, तो ऐसे में गिलोटिन प्रस्ताव के जरिए बजट पास करवाया जा सकता है। लेकिन छत्तीसगढ़ में पहली बार ऐसी स्थिति आई है कि संपूर्ण बजट आप न कह लो तो इसका 80% काम लगभग बचा हुआ था, जिसे कि पास किया गया है गिलोटिन प्रस्ताव के जरिए। तो ये तो बात हो गया कि गिलोटिन प्रस्ताव क्या होता है, इसके जरिए बजट कैसे पास करवाया जाता है और इसे कब और क्यों लाया जाता है। इसके बाद अब हम ये समझते हैं, इसमें एक रोल और होता है विनियोग विधेयक का, यानी कि एप्रोप्रिएशन बिल। यह बिल क्या होता है? तो जैसे आप सामान्य प्रक्रिया में समझ लीजिए कि बजट सत्र चल रहा है, बजट प्रस्तुत किया गया, बजट पर चर्चा हुआ, जो संशोधन करना होता है हुआ, उसके बाद बजट पास करवाया जाता है। बजट पास करवाने के लिए सारे जितने भी विभागों का बजट होता है, जितने भी मंत्रालयों का बजट होता है, सबको एकत्र करके जिस बिल को पेश किया जाता है उसे विनियोग विधेयक कहते हैं। ध्यान रखिएगा, बजट का जो भी पैसा होता है उस पैसे को संचित निधि से यानी कि कंसोलिडेटेड फंड से तब तक नहीं निकाला जा सकता जब तक कि आपका विनियोग विधेयक पास न हो जाए। तो इसीलिए जब अब गिलोटिन प्रस्ताव पास हो गया तो उसके बाद जो है आपका विनियोग विधेयक पेश किया गया और विनियोग विधेयक जब पास हो गया तो वहाँ से आप राज्य के संचित निधि से पैसा निकाला जा सकता है। तो हमारे राज्य में यह सारी प्रक्रिया हो चुका है। गिलोटिन प्रस्ताव पहली बार छत्तीसगढ़ में पास हो चुका है, विनियोग विधेयक भी पास हो चुका है और अब जो राज्य सरकारें हैं वो राज्य की संचित निधि से बहुत आसानी से पैसा निकाल सकते हैं। ध्यान रखिएगा, संचित निधि से पैसा तभी निकाला जा सकता है जब जो सदन की प्रक्रिया है, जो सदन के लिए कानून बनाया गया है, उस सदन के कानूनों के हिसाब से ही संचित निधि से पैसा निकाला जा सकता है। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी होता है कि जब बजट प्रस्तुत किया जाता है, चर्चा होता है अनुदान की मांगों पर, उसके बाद विनियोग विधेयक प्रस्तुत किया जाता है सारे बजटों का, उसके बाद ही संचित निधि से पैसा निकाला जाता है। तो ये पूरा प्रक्रिया है गिलोटिन प्रस्ताव के जरिए बजट पास करवाने का। अब यहाँ पर एक बात और समझिएगा, छत्तीसगढ़ में अभी ना सिर्फ इस गिलोटिन प्रस्ताव के जरिए बजट पास करवाया गया है, बल्कि 10 विधेयकों को भी पास करवाया गया है। इस 10 विधेयक में एक विधेयक जो सबसे महत्वपूर्ण था वो यूनिवर्सिटीज़ का नाम चेंज करने का था।
जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, छत्तीसगढ़ current affairs वाला में जो कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय है या कामधेनु विश्वविद्यालय है, उसका नाम बदल दिया गया है, तो उस विधेयक को भी यहाँ पर पास करवा लिया गया है। तो ये हमारा पूरा जो आज का वीडियो था कि छत्तीसगढ़ में पहली बार गिलोटिन प्रस्ताव के जरिए बजट पास करवाया गया है, और यह बजट कितने का था, एक लाख दो हज़ार नौ सौ सात करोड़ रुपए का, यानी कि लगभग एक लाख तीन हज़ार करोड़ रुपए का। ध्यान रखिएगा, गिलोटिन प्रस्ताव क्या होता है, विनियोग विधेयक क्या होता है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगर मैं संवैधानिक प्रावधान भी यहाँ पर थोड़ा सा बता दूं तो आपका जो कंसोलिडेटेड फंड होता है यानी कि संचित निधि होता है, उसका संविधान में जो उल्लेख किया गया है आर्टिकल 266 में किया गया है। और अगर मैं विनियोग विधेयक की बात करूं यानी कि अप्रोप्रिएशन बिल की बात करूं तो इसको हमारे संविधान में अनुच्छेद 114 में उल्लेखित किया गया है। तो ध्यान रखिएगा, प्रीलिम्स के लिए आपका इंपॉर्टेंट हो सकता है, मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। और हाँ, डेली अपडेटेड रहने के लिए और हमारी तरफ से जो भी वीडियोस अपलोड किए जाते हैं, जो भी नोटिफिकेशन या जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होते हैं वो अपलोड करवाने के लिए हम टेलीग्राम पे अपलोड करते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे आपके डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर डायरेक्ट टेलीग्राम पर भी सर्च कीजिएगा competition community, तो वहाँ से आप टेलीग्राम पर हमसे बहुत आसानी तरीके से जुड़ सकते हो। इसके अलावा जैसे मैंने बोला, घर बैठे अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो हमारे मोबाइल कोर्स को परचेस कर लेना। बयालीस सौ की जगह आ, सिर्फ आपको तीन हज़ार रुपये में मिलेगा। जैसे मैंने बताया कि हमने एक विशेष पहल शुरू किया है, कोरोना से लड़ें, चलो घर से पढ़ें, तो हम लोग कोरोना से ज़रूर जीतेंगे, घर से पढ़ाई करेंगे, हमारी कंसिस्टेंसी ब्रेक नहीं होगी, हमारा जो फ्लो चल रहा था वो नहीं रुकेगा, हम पढ़ते रहेंगे। और एक बात और कि जो भी सरकार की तरफ से निर्देश दिया जा रहा है आप उसका बखूबी पालन करें। तो stay home, study at home. फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।